नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS29INDIA. मैं हूं पूजा राय। नजर डालते हैं खबर फटाफट पर। सबसे ज्यादा अरबपतियों के मामले में भारत दुनिया में तीसरे स्थान पर काबिज है। अगले 10 सालों में देश में अरबपति बढ़ेंगे और इनकी पूरी संख्या 119 से बढ़कर तीन सौ सत्तावन हो जाएगी। AfrAsia bank global wealth migration review में यह बात कही गई है। किशनगंगा डैम पर पाक को झटका, वर्ल्ड बैंक ने ठुकराई भारत के खिलाफ अपील। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 मई को किशनगंगा हाइड्रो प्रोजेक्ट का उद्घाटन कर दिया है। यह वही प्रोजेक्ट है जिस पर पाकिस्तान शुरू से ही आपत्ति जता रहा है। 10 साल में पूरा हुआ यह प्रोजेक्ट भारत और पाकिस्तान के बीच काफी वक्त से मतभेद का कारण बना हुआ है। परियोजना के उद्घाटन के बाद पाकिस्तान ने वर्ल्ड बैंक से शिकायत की थी। वर्ल्ड बैंक से इस मसले पर पाकिस्तान को झटका लगा है। भारतीय क्रिकेट कप्तान विराट कोहली ने खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का फिटनेस चैलेंज स्वीकार करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और अपनी पत्नी अनुष्का शर्मा को टैग करते हुए उन्हें चुनौती दी। राठौड़ ने देश में फिटनेस को लेकर जागरूकता अभियान के तहत व्यायाम करते हुए अपना एक वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड किया था और खेल और सिनेमा जगत की कुछ प्रमुख हस्तियों को टैग करते हुए उनसे भी इस अभियान में शामिल होने की अपील की थी। वहीं विराट कोहली के इस चैलेंज को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वीकार कर लिया है। उन्होंने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर लिखा, विराट का चैलेंज स्वीकार है, मैं जल्द ही वीडियो के जरिए अपना फिटनेस चैलेंज शेयर करूंगा। उत्तराखंड के जंगलों में लगी आग लगातार फैलती जा रही है। इसको लेकर अब रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। जंगलों में लगी आग के मद्देनजर 4 दिन का रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं उत्तराखंड की सरहद से लपटे बाहर निकलकर हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर को भी अपनी आगोश में ले रही है। इस आग की वजह से वैष्णो देवी की यात्रा को भी रोक दिया गया है। तमिलनाडु के तूतीकोरिन में वेदांता समूह की कंपनी स्टरलाइट को बंद करने की मांग को लेकर हिंसक प्रदर्शन में मरने वालों की संख्या बढ़कर 13 हो गई है। अन्नानगर इलाके में फिर हिंसा भड़क गई है, जिसमें 3 लोगों को गोलियां लगी है। इनमें से एक की मौत हो गई है। उत्तर प्रदेश के 12 विधायकों को उगाही का मैसेज भेजने का मामला भी थमा ही नहीं था कि दिल्ली में भी कई नेताओं और उद्योगपतियों को ऐसा भेजा गया। मिली जानकारी के मुताबिक ये मैसेज अली बुदेश अंडरवर्ल्ड नाम से यह मैसेज भेजा गया और इसी नाम से यही उत्तर प्रदेश के विधायकों को भी भेजा गया। फिलहाल दिल्ली पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और क्राइम ब्रांच इसकी जांच शुरू कर दी है। भारतीय कप्तान विराट कोहली की इंग्लैंड दौरे की तैयारियों को जोरदार झटका लगा है। गर्दन में चोट के कारण कोहली अब सरे काउंटी को किसी भी मुकाबले में अपनी सेवाएं नहीं दे पाएंगे। 15 जून को होगा फिटनेस टेस्ट।
महाराष्ट्र के सीएम देवेंद्र फडणवीस की दो टुक, पेट्रोल और डीजल पर लग रहे राज्य सरकार के करों में हम पहले ही कर चुके हैं कटौती। हम आपको बता दें कि देश में तेल कंपनियां अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बढ़ते कच्चे तेल के दाम के चलते देश में लगातार पिछले दो हफ्तों से पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाती जा रही है और सबसे ज्यादा पेट्रोल के दाम की रिपोर्ट महाराष्ट्र के शहरों से ही आ रही है। मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने बुधवार को अपडेटेड संचार प्रौद्योगिकी की मदद से गुजरात में स्वास्थ्य सुरक्षा नेटवर्क को मजबूत बनाने के उद्देश्य से 108 बोट एंबुलेंस की शुरुआत की है। इस बोट की खासियत यह है कि इसकी स्पीड आम बोट से काफी ज्यादा है। साथ ही इसमें इमरजेंसी के लिए दवाइयां भी उपलब्ध कराई गई है। निपाह वायरस से केरल में अब तक 11 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 15 पीड़ितों का इलाज जारी है। इस बीच केरल के अलावा चार अन्य राज्यों में भी निपाह को लेकर सावधानी बरतने के लिए एडवाइजरी और अलर्ट जारी किए गए हैं। इनमें जम्मू कश्मीर, गोवा, राजस्थान और तेलंगाना शामिल है। केरल सरकार ने लोगों को चार जिलों कोझिकोड, मलापुरम, वायनाड और कन्नूर में नहीं जाने की सलाह दी है। जयपुर शहर के वीकेआई एरिया में जोड़ला पावर हाउस के नजदीक बुधवार को खुलेआम गुंडेगर्दी का नजारा नजर आया। यहां एक गाड़ी से आए बदमाशों ने सड़क पर ही तीन युवकों को लाठी डंडों से पीटना शुरू कर दिया। दिन की घटना होने के बावजूद कोई भी इन युवकों को बचाने के लिए सामने नहीं आया, बल्कि आसपास खड़े युवक वीडियो बनाने में व्यस्त रहे। आईएसआई को खुफिया जानकारी देने के आरोप में पुलिस ने बुधवार देर रात शाम को उत्तराखंड के पिथौरागढ़ के डीडीहाट इलाके से एक शख्स को अरेस्ट किया। इसकी पहचान रमेश सिंह कन्याल नाम से हुई है। इस कार्यवाही को उत्तर प्रदेश एटीएस और उत्तराखंड पुलिस ने अंजाम दिया। इस पर आरोप है कि उसने पाकिस्तान में ब्रिगेडियर के घर पर काम करते वक्त उनके बारे में सारी जानकारियां लीक की थी। तेल की बढ़ती कीमतों से आम आदमी को राहत दिलाने के लिए सरकार लॉन्ग टर्म समाधान में जुटी है। सरकार ओएनजीसी जैसी ऑयल प्रोड्यूसर्स कंपनियों पर एक विंडफॉल टैक्स लगा सकती है। सरकार की यह कवायद पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को नीचे लाने के स्थायी समाधान के तौर पर देखा जा रहा है। अमिताभ बच्चन जल्द टीवी पर कौन बनेगा करोड़पति से वापसी करने जा रहे हैं। बिग बी इस बार शो का दसवां सीजन होस्ट करेंगे। केबीसी के एपिसोड का तीन करोड़ रुपए लेंगे अमिताभ। पिछली बार 200 करोड़ में की थी डील। अमेरिकी संघीय अदालत ने गुरुवार को आदेश दिया कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ट्विटर पर अपने फॉलोअर्स को ब्लॉक नहीं कर सकते, क्योंकि इससे फर्स्ट अमेंडमेंट का उल्लंघन होता है। न्यूयॉर्क सर्टन डिस्ट्रिक्ट में अमेरिकी डिस्ट्रिक्ट जज नाओमी रीस बुचवाल्ड ने ट्विटर पर ट्रंप के सात फॉलोअर्स के समूह की याचिका पर यह फैसला सुनाया है। पूरे देश में लू का प्रकोप जारी है। प्रदेश में भी इसका असर देखने को मिल रहा है। गुरुवार सुबह से ही मौसम गर्म है। इसी के साथ गर्मी के कारण प्रदेश के कई इलाके लू का प्रकोप झेलेंगे। मौसम विभाग ने लोगों को एहतियात बरतने के निर्देश दिए हैं। कई इलाकों में तेज हवाएं चलने की आशंका है। अधिकतम तापमान छियालीस डिग्री सेल्सियस खरगोन में दर्ज किया गया।
ट्रेन में सफर करने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है। टिकट कंफर्म होने का इंतजार लोगों के लिए रेलवे की खास स्कीम शुरू की गई है। ट्रेन के टिकट बुक कराते वक्त अगर किसी वजह से यात्री का टिकट वेटिंग लिस्ट में है तो रेलवे ऐसे यात्री को एक ऑप्शन देगा। इस ऑप्शन की मदद से यात्री बिना टिकट कंफर्म किए हुए भी ट्रेन में यात्रा कर सकता है। इसके लिए कोई अलग से चार्ज भी नहीं लिया जाएगा। पूरे देश में किसान की हालत पस्त है। कहीं कर्ज की मार है तो कहीं फसल का सही भाव न मिलने से किसान परेशान है। मध्य प्रदेश के किसान भी इसी समस्या से दो चार हो रहे हैं। इसी बीच भोपाल की सब्जी मंडी में किसानों का बुरा हाल देखा जा सकता है। व्यापारियों से प्याज का सही भाव न मिलने की वजह से अब किसानों को खुद इसे बेचना पड़ रहा है। किसान प्याज को एक से लेकर तीन रुपए किलो तक बेचने को मजबूर हैं। नक्सलियों का आतंक छत्तीसगढ़ में बढ़ता जा रहा है। सीएम रमन सिंह की विकास यात्रा जहां प्रदेश में जारी है, वहीं नक्सली भी अपने कारनामे पूरे करते नजर आ रहे हैं। सुकमा में किए गए नक्सली आईईडी ब्लास्ट में जहां एक जवान शहीद हो गया, वहीं दूसरी तरफ कांकेर में नक्सलियों ने जियो टावर को ब्लास्ट कर उड़ा दिया। जियो टावर ध्वस्त होने के बाद इस क्षेत्र की मोबाइल सेवाएं प्रभावित होंगी। देश की सर्वोच्च अदालत में आज 24 मई को कॉम लॉ एंट्रेंस टेस्ट को दोबारा कराने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करने वाला है। बुधवार को मामले की सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा था कि याचिका की कॉपी एनयूएएलएस, केंद्र सरकार और क्लैट की कोर कमेटी को भेजी जाएगी। अभी खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए NEWS29INDIA के साथ। एक देश सारे प्रदेश।